हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel deepkamal electrical hints. दोस्तों आज मैं आपको hostel wiring connection करके दिखाने वाला हूं, जबकि छः प्रैक्टिकल हमारे पहले से कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि two way switch connection, tube lights connection, intermediate switch connection, series connection, godam wiring connection, सुरंग वायरिंग कनेक्शन के थे। जिसने हमारे पिछले प्रैक्टिकल ना देखे हों, वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां सभी प्रैक्टिकल एक एक करके देख सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं डायग्राम के माध्यम से बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल कराऊंगा। अब हम देख लेते हैं हॉस्टल ऑफिस रूम का डायग्राम।
दोस्तों सबसे पहले हम इसकी वर्किंग जान लेते हैं। यदि हम पहला स्विच ऑन करते हैं तो सभी रूम के बल्ब एक साथ रोशनी देंगे, और यदि हम पहला स्विच ऑफ करते हैं तो रूम का बल्ब उसी रूम से ऑन ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पर पांच लैंप लिए हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और पांच टू वे स्विच लिए हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और एक सिंगल वे स्विच ले लिया है। ऊपर की सभी वायर को हम कॉमन कर देंगे और नीचे की सभी वायर को हम कॉमन कर देंगे। ये हमने कॉमन वायर ले लिए और ये हमने कॉमन वायर ले लिए, और इसको हम L one, L two, L three, L four, L five, और ये हमने पांच टू वे स्विच ले लिए हैं, वन
टू थ्री फोर फाइव,
और ये हमने एक वन वे स्विच ले लिया है। अब हमने जो नीचे की ओर कॉमन वायर की है उसको हम फेज की सप्लाई देंगे, और जो हमारे पास टू वे स्विच के बीच के टर्मिनल हैं उनमें हम एक एक करके लैंप की वायर कनेक्ट कर देंगे। जैसे ये हमने पहले लैंप की वायर कनेक्ट की है, दूसरे की, और ये तीसरे की, ये चौथे की, और ये पांचवे की। सभी लैंप की एक एक वायर को कॉमन करके न्यूट्रल की सप्लाई दे देंगे। न्यूट्रल हमने कॉमन कर दी है।
यदि हम ये स्विच ऑन करते हैं तो हमारे सभी बल्ब एक साथ जलेंगे, क्योंकि ये स्विच ऑन करने पर यहाँ भी फेस चला जाएगा और ऊपर की ओर भी फेस चला जाएगा। यदि हम स्विच को ऑन करें या ऑफ करें कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो इसलिए यदि हम स्विच को ऑफ करते हैं जब भी बल्ब जलेगा, ऑन करते हैं तब भी जलेगा। और यदि हम इस स्विच को ऑफ रखते हैं तो ऑफ करने पर क्या होगा, यदि हम स्विच को ऑन करेंगे तभी बल्ब चलेगा, और ऑफ कर देंगे तो हम रूम से ही ऑपरेट कर सकते हैं,
क्योंकि पहला स्विच ऑफ करने पर ऊपर की कनेक्टिविटी ख़त्म हो जाएगी और नीचे फेस डायरेक्ट मिलता रहेगा। आइए दोस्तों अब हम इसका प्रैक्टिकल देख लेते हैं।
दोस्तों एक हमने स्विच बोर्ड ले लिया है जिस पे हमने एक सिंगल वे स्विच और चार टू वे स्विच लगाए हैं, और हमारे पास एक स्क्रू ड्राइवर है, एक हमने फेज के लिए वायर का टुकड़ा ले लिया है, और दोस्तों ये हमारे पास चार हाफ वायर है चारों लैंप की।
लैंप वन, टू, थ्री और फोर। और न्यूट्रल को हमने यहाँ पर कॉमन कर दिया है।
ये हमारे पास एक स्विच बोर्ड है जिसमें हमने सभी न्यूट्रल को कॉमन करके पहले से ही कनेक्ट कर दिया है। अब मैं आपको कनेक्शन बता देता हूँ। सबसे पहले हम फेज वायर लेंगे।
दोस्तों
हमने एक सिंगल वे स्विच लिया है और चार टू वे स्विच हैं, जिनमें नीचे के सभी टर्मिनल को हम कॉमन कर देंगे और ऊपर के भी सभी टर्मिनल हम कॉमन कर देंगे, जिसको हम स्विच के ऊपर इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर फेज वायर को कनेक्ट कर देता हूँ, जो कि हम सभी स्विच के नीचे की ओर कनेक्ट करेंगे। अब मैं पहले लैंप की पहली वायर लूँगा और पहले टू वे स्विच के बीच में कनेक्ट कर दूँगा। इसी तरह से मैं दूसरे लैंप की दूसरी वायर लूँगा और दूसरे टू वे स्विच के बीच में कनेक्ट कर दूंगा। और इसी तरह से मैं तीसरे लैंप की तीसरी वायर लूँगा और उसको तीसरे टू वे स्विच के बीच में कनेक्ट कर दूंगा। अब मैं चौथे लैंप की चौथी वायर लूँगा और उसको चौथे टू वे स्विच के बीच में कनेक्ट कर दूंगा। दोस्तों इस तरह से हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। दोस्तों एक बार मैं फाइनली रिपीट कर देता हूँ। ये हमने फेस वायर लिए जो कि सभी स्विच के नीचे की ओर कनेक्ट कर दिए और एक चारों लैंप की एक एक वायर ली है जो हमने सभी टू वे स्विच के बीच में कनेक्ट कर दिए। दोस्तों हम बोर्ड को सीधा करके सप्लाई दे देते हैं। यदि हम पहला स्विच ऑन करते हैं और सभी स्विच ऑफ है तो सभी बल्ब एक साथ ऑन ऑफ होंगे। दोस्तों हम यहाँ पर एमसीबी का यूज़ करते हैं। एमसीबी का यूज इसलिए करते हैं क्योंकि दो या दो से अधिक लैंप जब हमें एक साथ ऑन ऑफ करने होते हैं तो हम एमसीबी लगाते हैं, क्योंकि लोड अधिक हो जाता है और एमसीबी लोड के हिसाब से आती है। यदि हम शुरू का स्विच ऑन रखें और बाकी सभी स्विच ऑफ या ऑन हो तो सभी लैंप एक साथ जलेंगे। और यदि हम पहला स्विच ऑफ रखें और एक एक करके सभी स्विच हम रूम के ऑन ऑफ कर सकते हैं। ऑन करने पर एक एक कमरे का लैंप जलेगा और यदि हम ऑफ करेंगे तो ऑफ करने पर एक एक कमरे का लैंप बंद होता चला जाएगा। और यदि हमें एक स्थान से ऑपरेट करना है तो हम पहला स्विच ऑन कर देंगे, फिर बाकी स्विच वर्क नहीं करेंगे, केवल ऑफ करने पर ही सभी स्विच वर्क करेंगे। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों जितने प्रैक्टिकल हमने अब तक कराए हैं सभी की वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं या हमारे channel deepkamal electrical hints पर भी विजिट कर सकते हैं। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों अगले प्रैक्टिकल में जो कि house wiring connection का होने वाला है। house wiring connection कैसे किए जाते हैं उसकी पूरी जानकारी आपको दूंगा और घरों की वायरिंग फिटिंग कैसे की जाती है उसके बारे में आपको बताऊंगा। इसलिए दोस्तों हमारा अगला प्रैक्टिकल ज़रूर देखें। दोस्तों हमारी वीडियो देखकर आपके मन में कोई शिकायत या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में हमें लिखें और दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि आप हमें लाइक और कमेंट करते हैं तो हमें वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है और हम घरों से रिलेटेड आपके लिए अच्छी से अच्छी नई जानकारी लेकर आते हैं। और यदि घरों से रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में हमें लिखें, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने का प्रयास करूँगा और जल्दी ही जानकारी आप तक पहुँचाऊँगा।